कई बार जो धान की पौधशाला है उसमें लौह तत्व की कमी आ जाती है, आयरन की कमी आ जाती है, खास करके उन दशाओं में जब हमारे धान की नर्सरी में कम पानी लगाया गया हो या हमारी जो मृदा है वो लौह तत्व में कम हो या कमज़ोर हो। इस पर आप ध्यान रखें। इसके लक्षण हैं कि जो नर्सरी में पौध है उसकी पत्तियां पहले पीली होने लगती हैं और पीली होने के बाद वो सफ़ेद हो जाती हैं और सफ़ेद होने के बाद वो बिल्कुल सूख जाती हैं। ऐसी दशा में आप आयरन सल्फेट या फेरस सल्फेट कहते हैं, उसका घोल तैयार करें दशमलव पाँच प्रतिशत। मान लीजिए सौ लीटर पानी लिया आपने तो उसमें आधा लीट आधा किलोग्राम आप फेरस सल्फेट या आयरन सल्फेट ले लें और घोल बना लें। साथ ही एक घोल आप चूने का भी बना लें दशमलव दो पाँच प्रतिशत का, यानी ढाई सौ ग्राम चूना सौ लीटर पानी में, और इन दोनों घोलों को मिलाकर आवश्यकता अनुसार आप घोल बनाएं और दोनों घोलों को मिलाकर आप छिड़काव कर दें। अगर फिर भी इसमें पीलापन बना रहता है तो इसके आठ दस दिन बाद एक बार उसमें छिड़काव और कर दें। तो इस तरह से आपके लौह तत्व की कमी उसमें से दूर हो जाएगी। धान की पौधशाला में खरपतवारों द्वारा भी काफ़ी हानि होती है, यानी ये जो हमारी धान की पौध है उसको ये खरपतवार कमज़ोर कर देते हैं और इसमें खास करके जैसे चौड़ी पत्ती के खरपतवार हैं तो उनकी पहचान बड़ी आसानी से हो जाती है और जो घास कुल के खरपतवार हैं उनकी पहचान थोड़ा मुश्किल होता है। तो ज़रूरी है कि जो खरपतवार आपकी पहचान में आ जाएं उनको उखाड़ कर नर्सरी से बाहर निकाल दें, क्योंकि अगर ये खरपतवार जब आप पौध उखाड़ेंगे और रोपाई करने की तैयारी करेंगे तो ये कई बार धान की जगह पे हम खरपतवार की ही रोपाई कर देते हैं, तो इनको शुरू से ही निकालना ज़रूरी है। हाँ, जो किसान भाई अभी भी धान की नर्सरी लगा रहे हैं, पौध लगा रहे हैं, पछेती नर्सरी है वो अभी लगा सकते हैं, लेकिन उनको यहाँ पर जो खरपतवार नाशी दवाई है उसका प्रयोग करके खरपतवारों को आप नष्ट कर सकते हैं। इसके लिए आपको ब्यूटाक्लोर पचास ईसी नाम की दवाई आती है, उसकी 120 मिलीलीटर मात्रा लें और 70 से 80 लीटर पानी में उसका घोल बना लें और इसके बाद उसमें जो नर्सरी का क्षेत्र है 1000 वर्ग मीटर, उसमें इसका आप छिड़काव कर दें। ध्यान रखें कि ये छिड़काव बुआई के चार से पाँच दिन के अंदर अंदर आपको करना है।